हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं Saima Khalil.
आज की वीडियो में मैं बना रही हूँ चिकन ब्रोस्ट। चिकन ब्रोस्ट हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल से बनाएंगे, एकदम बाहर जैसे। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ चिकन ब्रोस्ट बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए जी, तो यहाँ पर चिकन ब्रोस्ट बनाने के लिए मैंने सारे लेग पीस लिए हैं और यहाँ पर कुछ मसाले लिए हैं जो मैं आपको दिखा दूँ। ये है मेरे पास सूखा धनिया, one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce, half teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक और थ्री टेबल स्पून मेरे पास है lemon juice, one tablespoon मेरे पास है लाल मिर्च पाउडर और टू टेबल स्पून मेरे पास है लहसुन अदरक का पेस्ट। बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चिकन ब्रोस्ट के लिए लेग पीस को इस तरह से कट लगा लेंगे। इनको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया था पहले से, ठीक है। तो अब इस तरह से हम कट लगाएंगे ताकि मसाला जो है वो अंदर तक लग सके इनको। अब जब हम कट लगाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा जो ब्लड है इस तरह से जो छोटी-छोटी ब्लड वेसल्स होती हैं वो फटती हैं, वो बाहर निकलता है, तो इसको वॉश कर लेंगे दोबारा से, ठीक है। इसको थोड़ा-थोड़ा प्रेस करके अच्छी तरह से वॉश करके ब्लड निकाल देंगे। अगर नहीं निकालें तो फिर फ्राई करने के बाद भी ये ब्लड नज़र आता है, जो बिल्कुल भी खाने में अच्छा नहीं लगता। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे लेग पीस को मैंने अच्छी तरह से कट भी लगा लिए हैं, साफ़ सुथरे तरीके से वॉश भी कर लिया है। इसी तरह से हमने वॉश करना है ताकि घर में बनाने का कुछ फ़ायदा हो। अब इसको मैरिनेट कर लेते हैं। मैरिनेशन के लिए जो मैंने मसाले आपको दिखाए थे वो सारे इसमें डाल देंगे एक साथ और प्यालियों को अच्छी तरह से हाथ से साफ़ करेंगे ताकि मसाला जो है हमारा ज़ाया ना हो और हमारे चिकन ब्रोस्ट जो हैं वो अच्छे से स्पाइसी बने। अब हम एक एक बोटी पे इस तरह से करके लगाएंगे, जो इनके अंदर हमने कट लगाए हैं उनके अंदर तक भी मसाला अच्छी तरह से लग जाए, तभी हमारे जो चिकन ब्रोस्ट हैं वो एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल के अच्छे से स्पाइसी और यमी बनेंगे, ठीक है। तो मसाला जो है वो इसी तरह एक एक स्टेप को अच्छी तरह से फॉलो करना है और हाथों से जो है इनके अंदर तक मसाला जो है वो जो हमने कट लगाए हैं उनमें भी लगाना है। आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे से लग गया है। अब मैं इसमें हाफ़ कप के करीब दूध डालूंगी ताकि हमारे जो चिकन ब्रोस्ट हैं वो सॉफ्ट और जूसी बने, ठीक है। तो हाफ़ कप दूध इसमें डाल दिया है मैंने। अब इसको हम प्लास्टिक रैप से अच्छी तरह से रैप कर देंगे क्योंकि इसको हमने जो है तीन घंटे का स्टे देना है। तीन घंटे के लिए स्टे देंगे और इसको फ्रिज में रखना है, ठीक है। आप इसको अच्छी तरह से मैंने रैप कर दिया है। मिलते हैं फिर तीन घंटे के बाद।
चलें जी, तो यहाँ पर तीन घंटे हो गए हैं। अब हम कोटिंग तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक प्याली मैदा लिया है और हाफ़ टी स्पून अदरक पाउडर, हाफ़ टी स्पून लहसुन पाउडर और हाफ़ टी स्पून नमक और वन टेबल स्पून मैंने ली है लाल मिर्च पाउडर। अब एक प्याले में इन सबको मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी जो कोटिंग है, जो हम ब्रेड क्रम्ब से करते हैं, वो भी थोड़ी सी स्पाइसी बने। तो ये हम मैदे से करेंगे और इसमें हम नमक, मिर्च और मसाले जो मिला रहे हैं तो अच्छी सी स्पाइसी बनेगी, crispy, ठीक है, और खाने में और भी मज़ा आएगा। तो ये हमने मिक्स कर लिया है। अब इनको दो जगह पे कर लेंगे। वो मैं बताऊंगी कि मैं इनको दो जगह पे क्यों कर रही हूँ, ठीक है। आधी हम प्लेट में निकाल लेंगे और आधी हम प्याले में रहने देंगे, ठीक है। अब हमने जो मैरिनेट करके रखा था चिकन, इसको देख लेते हैं। तो ये देखें अच्छा सा हमारा चिकन तैयार हो गया है चिकन ब्रोस्ट के लिए। अब इसको जो है एक एक बोटी को उठा के हम कोटिंग करेंगे। अब जब मैं कोटिंग करूँगी तो आप समझ जाएंगे कि मैंने मैदे को दो जगह पे क्यों किया था। पहले हम प्लेट वाले से करेंगे और फिर हम पानी में डिप करेंगे। पानी में डिप करने से कोटिंग हमारी बिल्कुल भी उतरेगी नहीं, बल्कि चिपक जाएगी। अब हम डबल कोटिंग करेंगे तो जो गीला वाला है, हमने गीला किया इसको, तो हमारा जो सारा मैदा है वो गीला नहीं होगा। एक साइड पे मैंने कढ़ाई में ऑयल रख दिया था जो मीडियम फ्लेम पे है। बिल्कुल भी तेज़ आंच नहीं करनी ताकि हमारे जो चिकन ब्रोस्ट हैं वो सख्त ना हो जाएं, अंदर से सॉफ्ट बने। तो हल्की आंच पे मीडियम फ्लेम पे हमने इनको फ्राई करना है इस तरह से पलट पलट के। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से गोल्डन हो गए हैं और अभी हम इनको जो है निकाल लेंगे इस तरह से, ठीक है। निकालने के लिए यहाँ पर मैं एक छन्नी का यूज़ करूँगी जिसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो सारा निकल जाता है और हमारे जो ब्रेड क्रम्स होते हैं वो सॉफ्ट नहीं होते, crispy रहते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैंने जो फर्स्ट बैच था वो निकाल लिया है, आप देख सकते हैं चार मैंने फ़र्स्ट बैच में डाले थे और साथ ही मैंने सेकंड बैच डाल दिया था। और इसको भी पलट पलट के अच्छा सा गोल्डन कर लेंगे, गोल्डन होने तक वेट करेंगे और फिर इसको निकाल लेंगे, ठीक है। चलें जी, तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड बैच है वो भी फ्राई हो गया है। अब इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इनका जो कलर है वो कितना गोल्डन है, बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है और बहुत ही मज़ेदार crispy हमारे जो चिकन ब्रोस्ट हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। यहाँ पर एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से ये कितने सॉफ्ट और जूसी बने हैं और ऊपर से जो है crispy, इनके जो हमने कोटिंग की थी वो crispy है और अंदर से बिल्कुल भी सख्त नहीं हुए हैं, एकदम जूसी और सॉफ्ट हैं, ठीक है। चलें जी, फाइनली हमारे जो चिकन ब्रोस्ट हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। जैसा हमने वीडियो की शुरू में कहा था कि हम एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल के बाहर जैसे चिकन ब्रोस्ट बनाकर तैयार करेंगे, तो एकदम वैसे ही तैयार हुए हैं, आप देख सकते हैं।
और शुरू से लेके आखिर तक आपने चिकन ब्रोस्ट बनने की रेसिपी देखी है। अगर आपको मेरा तरीका पसंद आए तो आप भी ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा, वीडियो को like एंड शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।